इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ friends कि आप Oppo A33 mobile phone में wallpaper change kaise कर सकते हैं या फिर कैसे बदल सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिएगा। इसके लिए आपको जाना है Oppo A33 mobile phone के सेटिंग में। सेटिंग में जाकर यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। नीचे आने पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा home screen, lock screen, magazine का, इस पर क्लिक करना है। फिर इसमें आपको नीचे आना होगा। नीचे आने पर आपको ऑप्शन मिलेगा सेट wallpaper का, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। और इसमें आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा दोस्तों स्टैटिक wallpaper और फोटोज का। तो आप यहाँ स्टैटिक wallpaper पर क्लिक करेंगे तो और फिर उसके आप उसके बाद आपको यहाँ देखिए आपको दोस्तों बहुत से यहाँ पर मोबाइल फ़ोन के डिफ़ॉल्ट wallpaper मिल जाएंगे, तो आप इनको यहाँ से सेट कर सकते हैं। देखिए आप इनमें से जिस भी wallpaper को सेट करना चाहते हैं उस पर आपको क्लिक करना होगा और फिर आपको यहाँ अप्लाई बटन पर क्लिक करके जो है सेट एस पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ सेट एस बोथ का ऑप्शन मिलेगा, तो आप इस पर क्लिक कर देंगे, आपके फ़ोन में ये wallpaper set हो जाएगा, मतलब कि आपके मोबाइल फ़ोन का wallpaper यहाँ पर चेंज हो जाएगा। और देखिए अगर इसके अलावा भी अगर आपको कोई और wallpaper लगाना है तब तब इसमें आपको नीचे ओपन थीम स्टोर का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे और फिर देखिए आपको यहाँ wallpaper का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने और भी wallpaper आ जाएंगे। लेकिन ध्यान रखिए कि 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 ये सभी तभी आएंगे जब आपके फ़ोन में इंटरनेट ऑन होगा। आप यहाँ हॉट पर क्लिक करके हॉट wallpaper भी यहाँ से दोस्तों लगा सकते हैं। लगाने के लिए उस पर आपको क्लिक करना होगा और क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ अप्लाई पर क्लिक करके जो है उसे भी आप अपने मोबाइल में सेट कर सकते हैं। और अगर आप डार्क wallpaper लगाना चाहते हैं तो, तो डार्क पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन में देखिए जितने भी डार्क wallpaper होंगे वो आ जाएंगे। तो भी सेट करना है उस पर आपको देना होगा क्लिक कर और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ अप्लाई पर क्लिक करके आप उसे सेट कर सकते हैं। ये हो सकता है पेंडिंग दिखाए और, और फिर ये जो है डाउनलोड होना शुरू हो जाए और फिर ये आपके फ़ोन में सेट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जो Oppo A33 mobile phone का आप wallpaper change कर सकते हैं, मतलब कि सेट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।